नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। मैं आपको बताऊंगी उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी के बारे में जो आज चक्रव्यूह में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। आज के वो चार नाम जो चक्रव्यूह में फंसे हैं वो है Hijab विवाद, दूसरा है गौ तस्कर, तीसरे हैं nawazuddin siddiqui, चौथा है bihar का जंगल राज। सबसे पहले बात Hijab की। Hijab विवाद पर फिर होगी तकरार। Karnataka में Hijab विवाद फिर से काफी गर्मा गया है और ठीक पहले की तरह फिर से इसकी चिंगारी पूरे देश में फैल जाएगी। Supreme Court में chief justice of India DY Chandrachud के सामने Hijab से जुड़ी याचिका मेंशन हुई। एडवोकेट शादान फरसत ने कहा कि ये मुख्य याचिका में है। दरअसल एडवोकेट फरसत ने कहा कि 9 मार्च से परीक्षाएं शुरू हो रही हैं, ऐसे में छात्राएं परीक्षा से वंचित रह जाएगी। हमारी बस इतनी दरख्वास्त है कि उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाए। इस पर चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने सवाल किया कि छात्राओं को परीक्षा में बैठने से रोका क्यों जा रहा है। इस पर एडवोकेट फरसत ने बताया कि छात्राएं Hijab पहनती है। इस पर जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि मैं इस पर फैसला लूंगा। वहीं इससे पहले 23 जनवरी को भी chief justice of India DY Chandrachud के सामने सीनियर एडवोकेट मीनाक्षी अरोड़ा ने इस मामले को मेंशन किया था और उन्होंने छात्राओं की परीक्षा का हवाला दिया था। तब मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने अर्जेंट लिस्टिंग पर सहमति जताई थी। आपको बता दें कि Karnataka के शैक्षणिक संस्थानों में Hijab का मामला लंबे समय से सुर्खियों में है। पहले मामला हाईकोर्ट गया था, तब हाईकोर्ट ने शैक्षिक संस्थानों में Hijab पहनने पर बैन लगा दिया था। बता दें मामले में बाद में मामले में Supreme Court पहुंचा। करीब साल भर बहस के बाद पिछले साल अक्टूबर में Supreme Court ने अपना फैसला दिया था जो बटा हुआ था। Supreme Court में दो जजों की बेंच में से एक जज ने हाईकोर्ट के फैसले को बरकरार रखा था, जबकि दूसरे जज जस्टिस सुधांशु धूलिया ने कहा था कि Hijab पहनना अपनी व्यक्तिगत पसंद हो सकती है। उन्होंने कहा था कि हाईकोर्ट ने गलत रास्ता अपनाया, Hijab सीधा व्यक्तिगत पसंद का मामला है और संविधान के आर्टिकल 14 और 19 से जुड़ा है जो पसंद का अधिकार देता है। वहीं हाईकोर्ट के फैसले के बाद Karnataka के तमाम सरकारी संस्थानों में Hijab पर बैन लगा दिया गया था। इसके बाद तमाम मुस्लिम छात्रों ने प्राइवेट कॉलेजों में दाखिला ले लिया था। हालांकि इन दिनों सरकारी कॉलेजों में परीक्षाएं शुरू होने वाली है। इसी को देखते हुए तमाम छात्राओं ने Supreme Court का रुख किया है और Hijab पहनकर परीक्षा देने की अनुमति मांगी है। हालांकि Hijab सिर्फ स्कूल कॉलेज में पहनने से रोका गया है ताकि सभी बच्चे का बच्चे एक समान लगे, इसलिए पढ़ने वाले संस्थानों में ड्रेस कोड होता है, यानी कि यूनिफॉर्म। स्कूल कॉलेज से बाहर Hijab पहनने में रोक नहीं है, फिर लोगों को इतनी आपत्ति क्यों हो रही है?
अब बात गौ तस्कर की। उत्तर प्रदेश के sultanpur में गौ तस्कर पर तगड़ा एक्शन हुआ है। अब इस एक्शन से तस्करों में हड़कंप मच गया है। sultanpur पुलिस ने गौ तस्करों पर बड़ी कार्रवाई की है। डीएम रवीश गुप्ता के आदेश पर प्रशासनिक और police टीम ने गौ तस्कर की 75 लाख की संपत्ति कुर्क की है। police की इस कार्रवाई से क्षेत्र के गौ तस्करों में दहशत का माहौल है। बल्दीराय थाने के प्रभारी अमेंद्र बहादुर सिंह ने बताया कि थाना क्षेत्र के इसौली गांव का रहने वाला है शातिर गौ तस्कर नौशाद का बेटा इस्लाम क्षेत्र में धड़ल्ले से गौ तस्करी की घटना को अंजाम देता रहा है। पहले नौशाद के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत भी कार्रवाई की जा चुकी है। अब उसके खिलाफ आज डीएम के आदेश पर 14/1 की कार्रवाई की गई है। अमरेंद्र बहादुर सिंह ने बताया कि गौ तस्कर नौशाद ने गौ तस्करी जैसे संगीन अपराध से 65 लाख रुपए कीमत का मकान और 10 लाख का पिकअप वाहन ले रखा था, जिसे आज सीज किया गया है। उस पर गंभीर किस्म के 7 मुकदमे बल्दीराय थाने में पूर्व में दर्ज हो चुके हैं। आज हुई कार्रवाई में एसडीएम बल्दीराय महेंद्र कुमार श्रीवास्तव के साथ अन्य प्रशासनिक अधिकारी और police के अधिकारी मौजूद रहे। वहीं लोगों का कहना है कि अब इस कार्रवाई से गौ तस्करी में लगाम लगेगा और लोग गौ तस्करी करने से परहेज करेंगे। अगली खबर में बात nawazuddin siddiqui की। nawazuddin siddiqui लगातार विवादों के कटघरे में घिरते नजर आ रहे हैं। अपनी बीवी से हो रहे विवादों के चलते पिछले लंबे समय से चर्चा में चल रहे bollywood अभिनेता nawazuddin siddiqui पर अब उनके भाई ने भी सवाल खड़े किए हैं। वहीं नवाजुद्दीन पर उनकी हाउस हेल्पर ने भी प्रताड़ना का आरोप लगाया था। एक दिन के अंदर ही इस आरोप से वो खुद पलट गई। अब पीड़िता नौकरानी से मिली क्लीन चिट को नवाजुद्दीन के भाई shamsnawab siddiqui ने स्क्रिप्टेड बताया है। उन्होंने नवाजुद्दीन पर खरीद फरोख्त का आरोप लगाते हुए उनका मजाक उड़ाया है। इस पूरे मामले पर नवाजुद्दीन फिलहाल चुप्पी साधे हुए हैं। दरअसल नवाजुद्दीन के भाई shamsnawab ने 22 फरवरी 2023 को इस बाबत एक ट्वीट भी किया। अपने ट्वीट में शम्स ने लिखा, स्क्रिप्टेड है ये, कितनों को खरीदोगे, बैंक बैलेंस खत्म ना हो जाए, आपका तो अब काम भी चौपट है। और रुकी फिल्मों के कारण फिल्म इंडस्ट्री का 150 करोड़ रुपए अटका रखा है। सही है, कबाड़ी, दल्ले और बकरे बेचने वाले ही इसको हाँकते हुए नर्क में लेकर जाएंगे। वहीं nawazuddin siddiqui की बीवी आलिया के वकील रिजवान ने 20 साल की एक लड़की का वीडियो शेयर किया था। इस वीडियो में लड़की ने रोते हुए खुद को सपना रॉबिन मसीह बताया था। लड़की का आरोप था कि nawazuddin siddiqui ने उसे झूठ बोलकर काम पे रखा था। उसने बताया था कि एक्टर के बच्चों और बीवी के चले जाने के बाद वो दुबई में फंसी हुई है। उन्होंने उसे दुबई में अकेला छोड़ दिया है और उसके खाने पीने का भी कोई बंदोबस्त नहीं किया। इसी दौरान सपना ने खुद को भारत वापस लाने की गुहार भी लगाई थी। हालांकि आरोप लगाने वाली सपना अब आरोपों से पलट गई। उन्होंने नया वीडियो जारी करते हुए नवाजुद्दीन को बेगुनाह बताया और माफी मांगते हुए उन्हें अच्छा इंसान बताया। वीडियो में सपना ने अपने सभी आरोपों को भी वापस ले लिया। सपना मसीह दुबई की एक कंपनी से सेल्स मैनेजर बताई जा रही है और वहीं पर रहकर नवाजुद्दीन के बच्चों की भी देखभाल किया करती थी। 2023 में nawazuddin siddiqui की बीवी आलिया अपने बच्चों के साथ भारत वापस लौट आई थी, लेकिन सपना का अपने बयान से मुकरना ये साफ दिख रहा है कि दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी दाल ही काली है, क्योंकि एक्टर की पत्नी आलिया के वकील रिजवान ने ट्वीट कर यह भी कहा था कि सिद्दीकी के कुछ लोग सपना को धमकी दे रहे हैं। वो उससे कह रहे हैं कि उसे पैसे और टिकट सब मिलेंगे, लेकिन उसे सबके सामने ये कहना होगा कि वो एक्टर के लिए काम नहीं करती है। रिजवान ने अपने ट्वीट में नवाजुद्दीन को टैग करते हुए लिखा था, आपके सेक्रेटरी के जरिए सपना को धमकी मिल रही है। तो जाहिर है कि सपना के बयानों से पलटने के पीछे nawazuddin siddiqui का बड़ा हाथ है। एक्टर ने बाखूबी सपने के मजबूरी का फायदा उठाया है और उसे अपने बयानों को पलटने के लिए मजबूर किया है। चौथी खबर में बात bihar के जंगल राज की। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से उनकी सत्ता नहीं संभल रही। सुशासन बाबू ये कहकर फौरन अपना पल्ला झाड़ लेते हैं कि उनको इस बारे में जानकारी नहीं है, पहले जानेंगे फिर बोलेंगे। पता नहीं कुशासन बाबू इतना झूठ क्यों बोलते हैं। bihar में जंगल राज इस कदर हावी हो गया है जिसकी कल्पना करके भी आप डर जाएंगे। bihar में गुंडों माफियाओं का दबदबा चलने लगा है। इन सब चीजों से बेपरवाह होकर नीतीश कुमार सिर्फ और सिर्फ अगले पीएम बनने में ध्यान दे रहे हैं। दरअसल bihar के saran जिले में खनन इंस्पेक्टर अंजनी शिव बचन चौक पर अवैध और क्षमता से अधिक बालू लदे वाहनों की जांच कर रहे थे। इसी दौरान ओवरलोडेड बालू लदे ट्रक को रोका गया। बिना चालान बालू लदे ट्रक को जब्त कर स्थानीय police को सूचना दी गई। खनन विभाग के गार्ड और ड्राइवर जब्त किए गए ट्रक को रास्ते से यार्ड में ले जाने लगे। वहीं कार्रवाई के दौरान तस्करों ने अपने साथियों को मौके पर बुला लिया। बुलेरो पर सवार पांच गुंडे मौके पर पहुंचे और उन्होंने खनन विभाग के गार्ड और ड्राइवर की पिटाई शुरू कर दी। खनन इंस्पेक्टर अंजनी ने बीच बचाव की कोशिश की तो उनके साथ भी मारपीट की गई। इतना ही नहीं, हमलावरों ने बुलेरो से गैलन में रखा पेट्रोल निकाला और विभाग की गाड़ी, इंस्पेक्टर, गार्ड और ड्राइवर पर उड़ेल दिया। इस बीच मौके पर स्थानीय लोग जुटने लगे। बेखौफ अपराधी माचिस की तीली जलाकर गाड़ी पर फेंकने वाले थे, लेकिन लोगों की मौजूदगी की वजह से वो कामयाब नहीं हो सके। भीड़ का फायदा उठाकर अंजनी कुमार और उनकी टीम ने भागकर अपनी जान बचाई। इधर मौके पर मौजूद अपराधी फिल्मी स्टाइल में जब्त किए गए वाहन को लेकर चले गए। खनन इंस्पेक्टर अंजनी ने सोनपुर थाने में एफआईआर दर्ज करा दी है। police की टीम ट्रक के नंबर के आधार पर जांच कर रही है। अपराधी police गिरफ्त से फरार है। तो आपने सुना कैसे bihar में गुंडों का राज चल रहा है। गुंडे सरेआम गुंडागर्दी कर रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार तो सिर्फ सत्ता की लालच में फंसे हुए हैं। इस पर गौर करने वाली बात तो ये है कि जिस मुख्यमंत्री से अपना राज्य नहीं संभल रहा, वो पीएम बनने का सपना कैसे देख रहे हैं? वो देश क्या खाक संभाल पाएंगे? पता चला जैसी बदतर हालात bihar की है, वैसा ही पूरे देश की हो जाएगी। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। ऐसे लोगों के लिए आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। तो फिर इजाजत दीजिए, कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा, नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।